So back to the channel guys, this is Shubham Bajpayee. आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं एक अच्छी खबर से जो आपको खुश कर सकती है अगर आप खुश होना चाहें तो। ये जो देखिए यहाँ पे एक मैसेज है जो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे आया है कि भैया की पीडीएफ से आज की शिफ्ट में बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, उनने हमको thank you कहा है। तो ये प्रश्न देखिए, तानसेन का मकबरा हो गया, जैसे <clears throat> Chitragupta मंदिर कहाँ पर है, और देख लीजिए भाई पूरा प्रूफ के साथ दिखाते हैं अपना। चंबल नदी का उद्गम स्थल देख लीजिए, और देख लीजिए एक्सरे की खोज किसने की, ठीक है। ये सारे जो प्रश्न हैं, आज पहला दिन था MP police constable के एग्ज़ाम का, और पहले ही दिन जो हमारे कैप्सूल वीडियो सीरीज़ में से है ना, चार से पाँच प्रश्न जो हैं ऑलरेडी आ चुके हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारी कैप्सूल सीरीज़ को देखा ही नहीं है तो वो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है SB Studio के नाम से, जिसमें ये वाली फ़ोटो लगी हुई है। और यहाँ पे आप फाइल्स पर जाकर यहाँ देखिए, यहाँ पे कैप्सूल वन से लेके 44 तक की पीडीएफ आपको प्राप्त हो जाएंगी। साथ ही शिफ्ट वाइज मॉर्निंग शिफ्ट या इवनिंग शिफ्ट में जो भी क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आ रहे हैं उसकी पीडीएफ भी आपको इस ग्रुप पे मिल जाएगी। ये तो जानकारी हो गई। अब आप इन तक पहुंचेंगे कैसे, इसकी लिंक दोनों की जो है आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है हम आपको टेलीग्राम की और व्हाट्सअप ग्रुप की, आपको व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, ये मैंने पहले बनाया था। आप ये गंगा सागर में जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम एक गंगा सागर होता है जहाँ पे लाखों लोग जुड़ सकते हैं, तो इसमें जुड़ सकते हैं और आप अपने यहाँ जो है लाभ ले सकते हैं हमारे कैप्सूल वीडियो सीरीज़ का, जो कि आपको फाइल्स में जाने पर यहाँ से डाउनलोड करके, क्योंकि इससे प्रश्न फंस रहे हैं। जब एक पहले दिन ही चार प्रश्न फंस जाना तो आप समझ सकते हैं कि कैप्सूल सीरीज़ से प्रश्न फंस रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम अपने आज के कैप्सूल नंबर 44 की। तो यहाँ पे कैप्सूल नंबर 44 जो है वो बन के तैयार है आप लोगों के लिए। तो अभी मैं इसको शुरू कर देता हूँ आप लोगों को पढ़ाना, क्योंकि कैप्सूल वीडियो से भैया बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं परीक्षा में, तो आपके पढ़ने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इत्मीनान से, शांति से और पूरी तन्मयता के साथ लग जाते हैं MP GK में। कैप्सूल नंबर 44 है ये, और यहाँ पर पहला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर कि बंसी कौल का संबंध किस क्षेत्र से है। देख लेना किसी शिफ्ट में ये प्रश्न आना जाए तो रंगकर्मी नाट्यकार हैं ये हमारे बंसी कौल जी, इनको आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर टू है, इंदौर के उर्दू शायर राहत इंदौरी का निधन कब हुआ? तो हाल ही में 11 अगस्त 2020 को उर्दू के मशहूर शायर राहत इंदौरी जी का निधन हुआ, जिनकी कुछ लाइन जैसे बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है यहाँ जाने का नहीं, मेरे यार किसी से इश्क कर मगर हद से गुजर जाने का नहीं, ये जो चंद लाइनें हैं जो राहत इंदौरी जी ने फरमाई थी कुछ समय पहले, जो हाल ही में वायरल हो गई थी। उसके बाद कोरोना महामारी में इनका निधन हो गया। तो वो तारीख थी 11 अगस्त 2020 जब इनका निधन हो गया। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। आज भी जैसे रेप्टाइल पार्क का प्रश्न आया था, चंबल के उद्गम स्थान का प्रश्न आया था, वैसे ही एक और प्रश्न आपके सामने है। चंबल अभ्यारण्य के घड़ियालों का पुनर्वास पंजाब की किस नदी में किया जा रहा है? तो पंजाब की एक जो ब्यास नदी है, पंजाब हाल ही में चर्चा रहा था जब प्रधानमंत्री जी का काफिला जो है भटिंडा के पास जो है आंदोलनकारियों की वजह से रुक गया था, तो पंजाब अभी चर्चा में आ गया। वैसे ही पंजाब यहाँ पे चर्चा में आ गया है कि पंजाब की ब्यास नदी में जो है चंबल अभ्यारण्य के घड़ियालों को जो है पुनर्वास किया जा रहा है। ठीक है, चलिए फ़ोन को फ्लाइट मोड में कर देते हैं ताकि कोई डिस्टर्बेंस ना हो। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। मालवा के पठार का निर्माण किन चट्टानों से हुआ है? तो लावा मिट्टी और अपन कह सकते हैं दक्कन के पठार की चट्टानों से जो है, लावा मिट्टी होगा ऑप्शन में या दक्कन के पठार की चट्टानें होंगी, तो वो आपका सही आंसर होगा। इससे जो है मालवा के पठार का निर्माण हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये किसी शिफ्ट में ज़रूर टपकने वाला है। साकेत संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये ओरछा में स्थित है हमारा साकेत संग्रहालय, और रामायण कला संग्रहालय जो भी है वो भी हमारा ओरछा में है। ठीक है, मध्य प्रदेश के किस जिले में असीरगढ़ का किला है? किलों से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो हम आने वाले कैप्सूल वीडियोस में और भी किले के क्वेश्चन जो है कवर अप कवर अप करने वाले हैं। तो मध्य प्रदेश के असीरगढ़ का किला जो है वो बुरहानपुर में है। सोनागिरी के प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित हैं? तो दतिया जिले में जो है सोनागिरी के प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। ये थोड़ा सा मेरी रॉयल इनफील्ड आ गई है, तो व्यवधान के लिए खेद व्यक्त करता हूं और चलता हूं अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर आठ है, मुक्तागिरी प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कहां पर स्थित है और किस जिले में है? तो ये बैतूल जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश के किस जिले, किस किले का जौहर कुंड प्रसिद्ध है? तो चंदेरी के किले का जो है हमारा जौहर कुंड प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर दस की बात कर लेते हैं। तिगवा का विष्णु मंदिर, भूमरा का शिव मंदिर, नचना कुठार का पार्वती मंदिर किस काल के मंदिर हैं? ये सब ये सब गुप्त काल के मंदिर हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, इनमें से कोई एक मंदिर का नाम पूछेगा और आपसे पूछ लेगा कि ये किस काल का मंदिर है, तो आपसे बनना चाहिए कि ये गुप्त काल का मंदिर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कहता है कि मध्य प्रदेश के किस दुर्ग में लक्ष्मी नारायण का मंदिर है? तो बांधवगढ़ का जो दुर्ग बना हुआ है उसके अंदर जो है लक्ष्मी नारायण जी का मंदिर है, ये आपको याद रखना है। राजा नल और रानी दमयंती, राजा नल और रानी दमयंती, दमयंती वही रानी दमयंती हैं जिनके नाम पर दमोह नगर का नाम रखा गया है। दमोह मेरा गृह जिला है जहां मेरा जन्म हुआ था, तो रानी दमयंती के नाम पर जो है दमोह का नाम रखा गया है। ये भी एक प्रश्न बनता है, इसको आपको याद रखना है। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है राजा नल और रानी दमयंती की प्रणय गाथाओं से संबंधित कौन सा किला है? तो नरवर का किला जो कि शिवपुरी में स्थित है, उनकी प्रणय गाथाओं से संबंधित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह की हम बात कर लेते हैं। भगवान बाहुबली की प्रतिमा कहाँ पर स्थित है? तो गोमटगिरी जो कि इंदौर के निकट है, वहाँ पर भगवान बाहुबली की प्रतिमा स्थित है।
खपड़ी पानी पहाड़ से कौन सा अयस्क निकलता है? तो बॉक्साइट अयस्क जो है खपड़ी पानी खपड़ी पानी पहाड़ी से जो है निकाला जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है मध्य प्रदेश का? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जबलपुर संभाग मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग है। क्वेश्चन नंबर 16 की हम बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? तो आठ से आठ सौ सत्तर किलोमीटर जो है मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेश की आ, पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है और शायद उत्तर से दक्षिण की 610 किलोमीटर है, 630 किलोमीटर आप कंफर्म कर लीजिएगा, उसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस शहर में डायमंड म्यूजियम बनाया जा रहा है? बहुत से लोग इसका आंसर, भोले बच्चे जो हैं वो उसका आंसर जो है पन्ना लगा देते हैं, लेकिन नहीं, इसका सही आंसर है खजुराहो, जहां पर डायमंड म्यूजियम बनाया जा रहा है। इसका बनने का कारण ये कि ये है कि खजुराहो जो है वो मध्य प्रदेश को रिप्रेजेंट करता है। उसी तरह हीरा भी जो है मध्य प्रदेश में इकलौता और एकाधिकार है हीरा उत्पादन में मध्य प्रदेश का। तो जो भी पर्यटक जो है खजुराहो घूमने आते हैं, विदेशी आते हैं, देशी आते हैं, डेली उड़ान सेवा भी उपलब्ध है खजुराहो के लिए। तो वहाँ पे जो आ, आ, क्या बोलते हैं पर्यटक जो आए और वो मध्य प्रदेश की धरोहर को देखना चाहें, मध्य प्रदेश के ऐश्वर्य को देखना चाहें, तो वो उस हीरे को भी निहार सकें जो मध्य प्रदेश में इकलौता देश में ऐसा प्रदेश है जहाँ पे हीरा का उत्पादन होता है। इसलिए ये तर्कसंगत हो जाता है कि डायमंड म्यूजियम जो है वो खजुराहो में बनाया जाए, ठीक है, समझ गए कहानी। क्वेश्चन नंबर 18 की हम बात कर लेते हैं। कोयला उत्पादन के क्षेत्र में देश में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो कोयला उत्पादन के क्षेत्र में देश में मध्य प्रदेश का चौथा स्थान है, ठीक है। मध्य प्रदेश की चिंकी यादव का संबंध किस खेल से है? तो मध्य प्रदेश की जो चिंकी यादव जी हैं उनका खेल का जो संबंध है, खेल से बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, इसको ध्यान रखना, निशानेबाजी से उनका संबंध है। मध्य प्रदेश में कितने एजुकेशन फॉर ऑल स्कूल हैं, जिन्हें हम ई एफ ए के नाम से भी जानते हैं? तो कुल तिरपन स्कूल हैं जो एजुकेशन फॉर ऑल हैं, ठीक है। नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पंचायत पुरस्कार, थोड़ा सा बड़ा नाम है, नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पंचायत पुरस्कार किस पंचायत को दिया गया? तो निपानिया सुखा भोपाल की एक ग्राम पंचायत है जिसको ये पुरस्कार मिला हुआ है। ये प्रश्न करंट में भी आ सकता है और MP GK के हिसाब से भी आ सकता है, दोनों दृष्टिकोण से ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 22 की हम बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश के किस शहर को साइंस सिटी बनाया जा रहा है? तो उज्जैन वो सिटी है जिसको साइंस सिटी बनाया जा रहा है। सोमदत्त शास्त्री शास्त्री का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो भोपाल जिले से सोमदत्त सोमदत्त शास्त्री जी संबंध रखते हैं। ये जरूर आपको पूछा जा सकता है।
<clears throat> अगला बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि ओलंपिक और पैरालंपिक से संबंध रखता है। तो पैरालंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली मध्य प्रदेश की पहली शूटर कौन सी हैं? तो रुबीना फ्रांसिस वो पहली शूटर थी जिन्होंने पैरालंपिक के लिए मध्य प्रदेश से क्वालिफाई किया था, ठीक है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम में हाल ही में चयनित पूजा वस्त्रकार का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो पूजा वस्त्रकार जिनका हाल ही में महिला क्रिकेट टीम में चयन हुआ है, उनका संबंध जो है शहडोल जिले से है। अब यहाँ पे जब हम जनरल साइंस के क्वेश्चन देखने वाले हैं, जनरल साइंस के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन बनता है क्वेश्चन नंबर 26, मोबाइल संचार के क्षेत्र में एलटीई का फुल फॉर्म क्या है? जैसे हम देखते हैं कि जियो का जो ऊपर है, ऊपर लिखा आता है मोबाइल में फोर जी नेटवर्क एलटीई, तो इसका फुल फॉर्म होता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। इसका आपको फुल फॉर्म याद रखना है, ठीक है। <clears throat> आज ही ये प्रश्न आया हुआ है और हमारे कैप्सूल वीडियो में ये पहले से डला हुआ है। विटामिन सी या एस्कॉर्बिक अम्ल किस खनिज के अवशोषण में मदद करता है? तो ये आयरन के अवशोषण में जो है मदद करता है। उसमें ये पूछा था कि ये विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो वो एस्कॉर्बिक एसिड है, ठीक है। अमीबिक पेचिस के कारण क्या होता है? तो एटामोइबा हिस्टो हिस्टोलिटिका हिस्टोलिटिका एटामोइबा हिस्टोलिटिका जो है अमीबिक पेचिस के कारण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29 है, धातु के तार में विद्युत का प्रवाह किसके प्रवाह के कारण होता है? तो इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है। क्वेश्चन नंबर 30 है, प्रकाश के वेग को सबसे पहले किसने नापा था? तो रोमर के द्वारा सबसे पहले प्रकाश के वेग को नापा गया था। गैस थर्मामीटर एक तरल थर्मामीटर की तुलना में अधिक संवेदनशील होता है क्योंकि एक गैस तरल से अधिक फैलती है, ये इसका कारण है, इसलिए गैस थर्मामीटर ज़्यादा जल्दी काम करता है एक as compare to liquid thermometer के, ठीक है। एक पारा वाला है, एक गैस वाला है, तो गैस वाला ज़्यादा तेज काम करेगा, ये कहना चाहता है ये। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए कौन सी पॉलीमरिक सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है? तो केवलर वो एक पॉलीमरिक सामग्री पॉलीमर एक सामग्री होती है केवलर नाम की, जिसका बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 33 है, फिलोसफर वूल या दार्शनिक का ऊन किसे कहते हैं, जिसे हमने कक्षा बारहवीं में पहले भी पढ़ चुके हैं। तो हम जिंक ऑक्साइड को फिलोसफर वूल या हिंदी में बोले तो दार्शनिक का ऊन भी कहा जाता है। नेल पॉलिश रिमूवर में कौन सा तत्व प्रयोग किया जाता है? तो एसीटोन वो तत्व होता है जो नेल पॉलिश रिमूवर रिमूवर में उपयोग किया जाता है। सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो ब्यूटेन वो गैस होती है जो सिगरेट लाइटर में भरी जाती है और उसका इस्तेमाल किया जाता है। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कणिकाओं के अंदर एक प्रोटीन होता है जो वहन करता है। ये किसका वहन करता है? तो ऑक्सीजन का वहन करता है कौन? हीमोग्लोबिन। कहां पर? लाल रक्त कणिकाओं में। क्वेश्चन नंबर 37 है, कैल्शियम कार्बोनेट एक रूप है, क्या का रूप है? तो ये चूना पत्थर का एक रूप है जिसे हम कहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 38 है, थायराइड ग्रंथि के कामकाज के लिए आहार में किस तत्व का सेवन आवश्यक होता है? तो आयोडीन वो तत्व है जो हमें घेंघा रोग से हमारी रक्षा करता है और थायराइड ग्रंथि को स्वस्थ रखता है। क्या तत्व है वो? आयोडीन, ठीक है।
आयोडीन की कमी नहीं होनी चाहिए और आयोडीन हमें मिलता है कैसे? नमक से। क्वेश्चन नंबर 39 है, पेनिसिलिन पेनि, पेनिसिलिन किस सूक्ष्म जीव से प्राप्त होता है? तो फंगी वो सूक्ष्म जीव होता है जिससे हम पेनिसिलिन की प्राप्ति करते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 है, ऊर्जा के परंपर पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम क्या है? तो ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत मतलब ऊर्जा का गैर नवीकरणीय स्रोत, मतलब पुराने स्रोत जो होते हैं हमारे गैर नवीकरणीय, जिनका नवीनीकरण नहीं किया जा सकता, उनको हम पारंपरिक स्रोत बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि लकड़ी, लकड़ी को तुम जला दिए तो फिर लकड़ी को का फिर से लकड़ी बना सकते हो क्या? जली हुई लकड़ी को नहीं बना सकते, तो वो एक पारंपरिक स्रोत हो गया ऊर्जा का। लेकिन उससे ऊर्जा कैसे प्राप्त हो रही है? जब हम लकड़ी को जलाते हैं तो हमें ऊष्मा प्राप्त होती है, आग प्राप्त होती है, वही तो एक ऊर्जा का फॉर्म में बदल गई लकड़ी। लेकिन अब हम जो राख बन गई ना, राख को लकड़ी नहीं बना सकते हैं, यही कहलाता है गैर नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत। यह हमने आपको समझा दिया। क्वेश्चन नंबर 41 की ओर बढ़ते हैं। ध्वनि की लाउडनेस और सॉफ्टनेस को कौन निर्धारित करता है? तो आयाम एक चीज़ होती है, चीज़ क्या होती है? आयाम जो होता है ध्वनि में एक एक क्रिया होती है आयाम की, उसकी वजह से जो है लाउडनेस और सॉफ्टनेस को निर्धारित किया जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। कौन सी घटना ने प्रकाश की अनुप्रस्थ प्रकृति को स्थापित किया? तो प्रकाश की अनुप्रस्थ प्रकृति जो है प्रकाश के ध्रुवी ध्रुवीकरण की वजह से होती है, ये आपको याद रखना है। रासायनिक घटक जो अपरिवर्तनीय रूप से हर एक वायरस में पाया जाता है तो वो प्रोटीन होता है। क्वेश्चन नंबर 44 है, कोरोना वायरस 2019 का पहला केस कहाँ सामने आया है? तो सबको पता है, चून चीन के वुहान के हुआनान में जो है कोरोना वायरस 2019 का पहला केस सामने आया था। ठीक है, उसके बाद भारत में सबसे पहले कोरोना वायरस संक्रमण का पहला मरीज कहाँ से मिला था? पहला मामला तो वो केरल से मिला था। कोरोना वायरस संक्रमण के खिलाफ स्वदेशी वैक्सीन का क्या नाम है? तो सबको पता है कि कोवैक्सीन और कोविशील्ड जो है लगाई गई है भारत सरकार के द्वारा और बहुत से लोगों को लग भी चुकी है। ठीक है, सबसे पहले कोवैक्सीन लगना चालू हुई थी, फिर उसके बाद कोविशील्ड भी आई थी। कोरोना वायरस किस प्रकार का वायरस है? तो ये एक ये आरएनए टाइप का वायरस है। क्वेश्चन नंबर 48 है, कोरोना वायरस के नाम के आगे नोवेल शब्द क्यों जोड़ा गया? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है भैया, किसी को नहीं पता क्यों जोड़ा गया। तो यह कोरोना परिवार का एक नया सदस्य है, इसलिए इसका नाम जो है नोवेल रखा गया है, नोवेल कोरोना वायरस। जैसा कि वो फोन लगाओ तो बोलता है नोवेल कोरोना वायरस। तो बेसिक क्वेश्चन नंबर 49 है, कौन सा एंजाइम पेट में प्रोटीन को पचाता है? पेट में प्रोटीन को पचाने में कौन सा एंजाइम एंजाइम सहायक होता है? तो ट्रिप्सिन एक एंजाइम होता है जो पेट में जो है प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। क्वेश्चन नंबर 50 है, प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका एक उत्पाद है? तो कैल्शियम का एक उत्पाद जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस है। तो ये थे हमारे शानदार 50 क्वेश्चन जो MP police constable 2022 की परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर चाहिए है आपको इसकी पीडीएफ तो जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर टेलीग्राम चैनल होगा, वहाँ के लिंक पे जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको ये निःशुल्क ये जो है पीडीएफ आपको प्राप्त की कर दी जाएगी। और ये जो वीडियो आपको दिखाया जा रहा है ये SB Studio के सौजन्य से दिखाया जा रहा है। तो चैनल को लाइक कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया भी दे दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। तो हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। एक और बात मैं कहना चाहता हूँ समाप्ति से पहले, जो चीज़ मैंने आपको बताई कि मेरे कैप्सूल वीडियो में से वाकई में प्रश्न आ रहे हैं तो आप इसको छोड़िएगा मत, ज़रूर पढ़ के जाइएगा। 50 कैप्सूल वीडियो हैं, ढाई हज़ार प्रश्न आपके कवर करते हैं। अभी हम 44 तक पहुंच सकते, पहुंच गए हैं, पचास तक ज़रूर पहुंचेंगे। और जितने वीडियो हमने बना लिए हैं उनकी सबकी पीडीएफ आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो आप वहाँ पे ज्वाइन करिए, देखिए और अपना लाभ लीजिए निःशुल्क जो हमने मटेरियल स्टडी आपके लिए तैयार की है। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।